श्रीक्रिष्ण गोबिन्द हरे मुरारे तेनात नारायन वासुदेव श्रीक्रिष्ण गोबिन्द हरे मुरारे तेनात नारायन वासुदेव यशुदा के लाल है बाल गोपाद महिमा ऐसी कि नंदलाल की एक मुस्कान पर सारी विपडा सारे कश्ट दूर हो जाए परिशानियों से पार पाने का मुसीबतों को दूर भगाने का सबसे सटीक और कारगर उपाय है श्रीक्रिष्ण का ध्यान भगवान श्रीक्रिष्ण को याद करने का सबसे आसान तरीका है उनके मंत्रों का जाग अब ना तो कोई विपदा आएगी ना कोई मुसीबत आपको छूपाएगी क्योंकि अब तो आपके कश्ट मिटाएंगे गिर्थारी दुख दूर करेंगे मुरारी श्रीकृष्ण हरेंगे विपदासारी भगवान श्रीकृष्ण के अलग-अलग मंत्र का प्रभाव अलग-अलग है इन मंत्रों के जाप से सुख सौभागे की प्राप्ति होती है शुभता बढ़ाने और सुख प्रदान करने में ये मंत्र अत्यंत प्रभावी माने गए हैं सबसे पहले आपको बताते हैं भगवान श्रीकृष्ण का मूल मंत्र क्रिम कृष्णाय नमह ये श्रीकृष्ण का मूल मंत्र है इस मूल मंत्र का जाप सुख सौभागे लाता है प्राताकाल, नित्यक्रिया और स्नानाधी के बाद 108 बार ये मंत्र जपे ऐसा करने वाले मनुष्य सभी बाधाओं और कष्टों से सदैव मुक्त रहते हैं श्री कृष्ण का सब्ध दशाक्षर महा मंत्र परमकल्यानकारी है इस मंत्र का पांच लाख जाप करने से यह मंत्र सिद्ध हो जाता है तो आईए जानते हैं सब्त दशा अक्षर महा मंत्र की महिमा ओम श्रीम नमह श्री कृष्णाय परिपूर्ण तमाय स्वाहा है जिस व्यक्टि को ये मंत्र सिद्ध हो जाता है उसे सब कुछ प्राप्त हो जाता है प्रभू श्री कृष्ण को प्रिसंद करने के लिए साथ अक्षरों वाला श्री कृष्ण मंत्र भी उत्तम है यह मंत्र है गोवल भाय स्वाहा ये साथ अक्षरों का श्री कृष्ण मंत्र है इसका जाप जो भी साधक करता है उसे संपूर्ण सिथियों की प्राप्ति होती है आठ अक्षरों वाला श्रीकृष्ण मंत्र गोकुल नाथाय नमाहा ये मंत्र परम का ल्यानकारी है आठ अक्षरों वाले श्रीकृष्ण का मंत्र जो भी साधक जाप करता है उसकी सभीक्षाएं और अभिलाशाएं पूर्ण हो जाती है भगवान श्रीकृष्ण की कृपा पाने वाले भट को जीवन में किसी भी चीज की कमी नहीं रहती श्रीकृष्ण की कृपा के लिए उनका दशाक्षर मंत्र है ये दशाक्षर मंत्र श्रीकृष्ण का मंत्र है इसका जो भी साधक जाप करता है उसे संपूर सिध्यू की प्राप्ति होती है जीवन में सुक संब्रधी आती है भगवान श्रीकृष्ण के द्वादश आक्षर मंत्र का जाप हर तरही के मुसीबत से छुटकारा दिलाता है ये मंत्र है ओम नमो भगवते श्री गोविन्दाय भगवान श्रीकृष्ण के कृपा जिसे मिल जाती है उसे जीवन में आनंद ही आनंद मिलता है सभी बाधाएं दूर हो जाती है और जीवन सरलता से गुजर जाता है देवकिन अंदर श्रीकृष्ण के कुछ और भी कल्यानकारी मंत्र है वो हम आपको आगे बताएंगे बने रही हमारे साथ